नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सभी का Competition Community पर स्वागत करता हूं। गाइस, ये जो सेशन होने वाली है एसआई मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होगी और आज के इस सेशन में हम जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे वो टॉपिक होगा टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस, यानी चाल समय एवं दूरी। गाइस, इस टॉपिक के अंदर ना हम इस मेंस के पैटर्न के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है जहां से क्वेश्चन फ्रेम करना ऑलमोस्ट अब तय मान लीजिए, आना ही आना है। तो किस लेवल के क्वेश्चन आएंगे, किस पैटर्न के क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ये भी तो आपके दिमाग में चल रहा होगा, क्योंकि प्रीलिम्स में आपके प्रीलिम्स टाइप के क्वेश्चन आ चुके हैं, है ना। अब वक्त है कि कुछ अच्छे लेवल के क्वेश्चन के साथ डिस्कस करने का, तो समय ज़्यादा नहीं लूंगा। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे, अगर आपको लगे कि हाँ सर काफ़ी हेल्पफुल है, तो अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कर देना दोस्त, इतना जरूर हेल्प करिएगा। खासकर वैसे दोस्त जो बिल्कुल गाँव में रह रहे हैं तभी वो ऐसा ही बनने का सपना देख रहा है, तो उनको जरूर शेयर करें इस वीडियो को, ताकि उनको थोड़ी बहुत हेल्प हो जाए तो बेहतर होगा, ठीक है। चलिए तो गाइस, सबसे पहले हम टाइम स्पीड डिस्टेंस को लेकर के एक बात में चर्चा करूंगा। क्या कुछ आप बेसिक जानते हैं, एक दो बातें मैं रिकैप करा देता हूं। हाँ, थ्योरी को प्रूफ करने का वक्त तो यहाँ पर नहीं है, लेकिन रिकैप जरूर करा देता हूं कुछ बातें। चलिए ध्यान से आइए। पहली बात जो आपको सीखना पड़ेगा यहाँ पे, ये सारे बच्चे जानते थे कि सर ये स्पीड होता है ना, हम बोले हाँ। स्पीड बराबर क्या होगा, आप बोलोगे सर डिस्टेंस अपन क्या होगा दोस्त, सर टाइम होगा। डिस्टेंस अपन बहादुरों क्या होगा, टाइम होगा। ये छोटी सी बात है, इसको आप अरेंज करके तीन अलग अलग तरीके से लिखने का काम करते हैं कि कई बार इस टाइम को यहाँ ले आके स्पीड को यहाँ रख देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, या तो स्पीड इंटू टाइम का प्रोडक्ट को आप डिस्टेंस बोलते हैं, कोई तकलीफ की बात नहीं है, ठीक है। आगे अगला जो बात होगा सर, हम एवरेज स्पीड यानी औसत चाल के बारे में बात कर रहे हैं। एवरेज स्पीड औसत चाल, एवरेज स्पीड औसत चाल क्या होता है सर? एवरेज स्पीड का मतलब देखो यहाँ पे स्पीड बराबर क्या होता है, पहले इतना देख लो सर, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो जब एवरेज वर्ड जुड़ जाए ना, उसके आगे टोटल वर्ड जोड़ दो, खत्म। तो क्या हो जाएगा sir, total distance upon total time, total distance upon total time, total time, ठीक है। बात समझ में आया क्या? हम बोले हाँ। ये दो बातें क्लियर हो गई, हम बोले हाँ, ये दो बातें क्लियर, क्लियर हो गया होगा। अब समझना होगा ध्यान से। यहीं पर एक बात और समझ लेते हैं कि मैंने आपको दो केस पढ़ाया था, क्या अगर किसी क्वेश्चन में बात करूं, अगर किसी क्वेश्चन में समझिएगा कि डिस्टेंस अगर सेम हो जाएगा, अगर किसी क्वेश्चन में अगर आपको डिस्टेंस यहाँ पर सेम दिखेगा, उस केस में एक ही बात आपको याद रखना होगा क्या, कि जो स्पीड का जो रेशियो होता है बहादुरों, स्पीड का जो रेशियो होता है, मान लो एस वन और एस टू का जो रेशियो होगा ना, समझिएगा, वो टाइम के रेशियो जस्ट क्या होता है, इनवर्स नेचर का होता है। क्या होता है, टाइम का रेशियो का क्या होता है, इनवर्स नेचर का होता है। ये बात आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। ये बात जितना जल्दी समझ लेंगे ज्यादा बेटर होगा। ये बात क्लियर है? हम बोले हाँ ठीक है। <clears throat> अगर इसी में अगर टाइम सेम हो तो, दूसरा केस में अगर टाइम सेम हो तो क्या होगा, क्योंकि इन सारी केसों का इस्तेमाल आज हम करने वाले हैं। कभी कभी टाइम सेम हो तो कुछ नहीं करते हैं, स्पीड का जो रेशियो होगा बहादुरों, वो सेम रेशियो किसका होगा, वो डिस्टेंस के रेशियो के बराबर हो जाता, ध्यान रखिएगा। फायदा क्या होगा कि कभी भी अगर मान लीजिएगा डिस्टेंस का रेशियो दिया उसको स्पीड मानकर बना सकते हैं, और अगर स्पीड का रेशियो दिया उसको डिस्टेंस मान करके कर लेंगे, ठीक है। तो ये छोटी छोटी बातें थ्योरी थोड़ा याद रखिएगा, और सीधा शुरुआत करते हैं सीधा चैप्टर की ओर, ठीक। कोशिश करेंगे रेशियो का जबरदस्त इस्तेमाल करें और सवाल डिफिकल्ट से डिफिकल्ट सवाल को भी आसान हम लोग कर सकते हैं। देखते हैं सवाल आखिर क्या क्या पूछा जा चुका है, ठीक है। चलिए पहला सवाल, पहला सवाल बहुत कॉन्सेप्चुअल है, छोटा सवाल है, लेकिन फिर भी आप लोग मैक्सिमम बच्चे इसमें मिस्टेक कर जाते हैं। सवाल पढ़िए क्या है सर। सवाल बोला कि देखिए एक सर्कुलर व्हील है, तो सर्कुलर व्हील तो सर्कुलर ही होगा बहादुरों, ठीक है। इस सर्कुलर व्हील मान लो, ठीक है, एक सर्कुलर व्हील है, हाँ। इसका जो है सो क्या है, ये डायमीटर है सर, इसका डायमीटर हम बोले अच्छा डायमीटर कितना दिया बहादुरों सर, सात है, तो रेडियस कितना होगा सेवन बाई टू। ये बात समझ में आया क्या? हम बोले हाँ ठीक है। डायमीटर अगर बहादुरों सेवन है तो रेडियस कितना हो जाएगा सेवन बाई टू। एक बात बताइएगा, अगर ये सर्कुलर व्हील है तो यहाँ से एक चक्कर कंप्लीट मार देगा तो क्या निकलेगा इसका परिमाप, क्या मिलेगा सरकमफेरेंस, परिमाप, ठीक है। परिमाप जब निकल जाएगा इस सर्कल का, इस सर्कल का जब परिमाप निकल जाएगा क्या होता है बताऊं क्या सर, ये टू पाई आर होता है, ठीक है बहादुरों। चलिए सर ये दो गुने पाई का मान बाईस बटे कितना होगा बहादुरों सात, और रेडियस का मान कितना हो जाएगा सेवन बाई कितना होगा टू, क्योंकि अगर डायमीटर अगर सेवन है तो रेडियस का आधा होगा, है ना। चलो कुछ कट्टम पिटी मच रहा है क्या? हम बोले हाँ मच रहा है। चलिए मचा देते हैं फटाफट से, देखते हैं यहाँ पे क्या है। हम्म, यहाँ पे देखिएगा सेवन सेवन कट जाएगा, टू से टू कट जाएगा, मतलब परिमाप जो हो गया बहादुरों क्या हो गया बाईस हो गया। ये परिमाप बाईस मीटर आने का ये मतलब हुआ कि अगर एक चक्कर अगर ये व्हील घूमेगी तो कहने के बाईस मीटर की दूरी ये क्या करेगी, कवर अप करेगी, कितना बाईस मीटर की, ठीक है भाई। चलो अब बोला कि देखो सर बाईस किलोमीटर चलने में कितना चक्कर मारेगा टोटल। हम बोले एक चीज बताओ, पहले सोचे बाईस किलोमीटर है वो, ये एक चक्कर में बाईस मीटर दूरी कवर करती है और बाईस किलोमीटर चलने में, तो हम बोले सुनो रेवोल्यूशन यहाँ पे मारता कितना चक्कर होगा देखो, ठीक है। रेवोल्यूशन यहाँ पे क्या होगा, टोटल डिस्टेंस क्या होगा बाईस, लेकिन इसको मीटर में चेंज करो तो सर मीटर में चेंज करेंगे एक हजार से क्या करें इंटू कर लेंगे बहादुर। अब समझिएगा अब नीचे क्या होगा, किससे डिवाइड होगा सर, एक चक्कर की दूरी कितना होगा बाईस, तो बाईस से बाईस जब कैंसिल आउट करेंगे आप तो यहाँ से आपको नजर आ जाएगा कि सर ये एक हजार चक्कर इसको मारना पड़ेगा तभी जाकर के क्या होगा, है ना, एक हजार चक्कर आंसर होगा। ऑप्शन नंबर कहाँ पे बहादुर, option number D is your right answer, ठीक है। तो मिस्टेक मत करिएगा, डायमीटर है, कोई बच्चा रेडियस लेकर करेगा तो पाँच सौ आ जाएगा, तो बिल्कुल वो गलती मत करिएगा। उम्मीद करते हैं पहला क्वेश्चन आप लोग सभी को क्लियर रहा होगा। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे बहादुरों कुछ यूं रहा और ये बात करते हैं ना, चलिए शुरू करें। अगला सवाल देखिए क्या है, कितनी खूबसूरत सवाल है और हमें किस तरह से इसको स्टार्ट करते हैं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक। चलिए बोला सर देखो दो गन है, दो गोले जो है ना एक ही जगह से ग्यारह मीटर के अंतराल में दागे जाते हैं, समझिए। अब मान लो कि यहां से एक फायरिंग की हम लोग, समझना क्वेश्चन बहुत ही खूबसूरत है। तो यहां से फायरिंग की हम, तो अगला फायरिंग जब हम करेंगे ना ग्यारह मिनट के बाद करेंगे, मतलब जो फायरिंग गन से किया जा रहा है वो ग्यारह मिनट के इंटरवल में किया जा रहा है। बहुत यूनिक सवाल है, हो सके मैक्सिमम बच्चे के लिए पहला ही पहली बार ऐसे पढ़ रहे सवाल अब, ठीक है। तो गन से जो गोली जो फायर किया जा रहा है तो वो हर ग्यारह ग्यारह मिनट के बाद कर रहा है, ठीक है। तो उसी दौरान एक आदमी को सुनाई पड़ा, देखो ग्यारह मिनट के इंटरवल में यहाँ पे फायरिंग किया जा रहा है, डन।
और उधर से एक रेलगाड़ी आ रही थी, उस रेलगाड़ी पर एक आदमी बैठा हुआ था। समझो स्वाभाविक है कि यार गोली का जो आवाज है, साउंड का तो स्पीड काफी ज्यादा होती है ट्रेन की तुलना में। उधर से एक ट्रेन आ रही थी, उस ट्रेन पर एक आदमी बैठा हुआ था। अब वो आदमी गोली का आवाज सुन रहा था, उधर से आ रहा, स्वाभाविक गोली इधर से जा रही होगी। तो अब दूसरी बार जो गोली उसको सुनाई पड़ा वो अब दस मिनट के अंतर अंतराल में सुनाई पड़ा, मतलब एक मिनट कम हो गया। कैसे समझते हो यहाँ पे, यहाँ से फायरिंग हुआ, पहली बार अगर वो आदमी यहाँ पर ट्रेन से आ रहा होगा तब बोल सकते हो सर ग्यारह मिनट लगा होगा, है ना, ग्यारह मिनट के बाद सुनाई पड़ा। लेकिन ये व्यक्ति इधर आता रहा, है ना, और ये ग्यारह मिनट के बाद गोली फायरिंग किया, तो अगली जो इसको साउंड सुनाई पड़ा ना, अगली जो इसको सुनाई पड़ा साउंड, वो दस मिनट के बाद सुनाई पड़ा। सर ग्यारह बाद क्यों नहीं पड़ा? क्योंकि अगर ये आदमी यहीं पे रुक जाता बहादुरों तो ग्यारह मिनट के बाद ही सुनाई पड़ता। आदमी रुका नहीं, आदमी भी चलता रहा, है ना, इधर से गोली की आवाज इधर। तो आप बोलो सर आदमी यहाँ से यहाँ तक की दूरी कवर किया, हम बोले कितना देर में? तो आप बोले मुझे, आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ से यहाँ आदमी जो दूरी कवर किया वो आदमी को कितना लगा होगा। आप बोले सर दस मिनट लगेगा, है ना, क्योंकि ये दस मिनट के बाद सुनाई पड़ना, समझो। तो सर ये जो दूरी है यहाँ से यहाँ दूरी, ये दूरी मुझे नहीं पता, बट जो भी है कांस्टेंट है। अगर ये दूरी आप खुद समझिए कि यहाँ से यहाँ तक का जो दूरी है, ठीक है सर, सर ये दूरी जो अगर ये गोली का आवाज तय करेगा तो इसको एक मिनट लगेगा, लेकिन अगर ये आदमी जो ट्रेन से आ रही थी अगर वो चलेगा तो इसको दस मिनट लगेगा। समझ लो, देख लो, जो दूरी गोली की आवाज एक मिनट में तय कर लेगा उस उसी दूरी को आदमी को उधर चलेगा उसको दस मिनट समय लगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या देखा सर, दूरी कांस्टेंट है, ये यहाँ से यहाँ इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच की दूरी क्या है, बिल्कुल कांस्टेंट है। और ये भी समय आएगा कि जो दूरी आदमी दस मिनट में कवर करेगी वो जो है सो गोली की आवाज एक मिनट में कवर कर लेगी। तो आप मुझे बताया, अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था जब डिस्टेंस सेम होगा, पढ़ाए थे ना, हाँ, जब बाद में डिस्टेंस सेम होगा उसमें क्या होता है कि सर स्पीड का जो रेशियो होगा, स्पीड ऑफ ट्रेन और स्पीड ऑफ क्या होगा भाई, स्पीड ऑफ जो है सो बुलेट, ठीक है भाई, क्या होगा सर इसका जो रेशियो होगा वही, क्यों वो रेशियो क्या होगा, उल्टा होगा किसका, टाइम का। हम बोले अच्छा ठीक है, देख लीजिए ध्यान से। तो ये रेशियो कितना दिया है सर, ये बड़ा आसान है। हम बोले देखो ट्रेन का जो स्पीड होगा वो उसको दस मिनट लगने वाला है, तो बुलेट को एक लगेगा। तो अगर एक एक यहाँ पे सर टी लिखा गया गलती से, रुक जाओ ना, ठीक है भाई आ जाओ, तो उसको क्या लगेगा, एक लगेगा। जब स्पीड का रेशियो दिया तो टाइम का रेशियो पलट दो सीधा ना, टाइम ऑफ ट्रेन और टाइम ऑफ जो बुलेट होगा इसका उल्टा नहीं हो जाएगा, खुद मुझे बताओ। अरे सॉरी ये टाइम का रेशियो दिया, सॉरी ये तो टाइम का दिया, उल्टा कर दिया, ठीक है, हाँ ये टाइम का दिया है तो इसको पलट दो ना, देखो यहाँ पे, यहाँ पे लिख लो सर, अगर ये टाइम का रेशियो की बात करें तो यहाँ पे ट्रेन ऊपर रखो ना, तो ट्रेन को अगर लग जाएगा दस मिनट तो गोली को लगेगा एक मिनट, इसका उल्टा कर देना खट से, तो आपको यहाँ से स्पीड निकल जाएगा। देख लो तो स्पीड कर देंगे क्या, एक बटे कितना हो जाएगा दस, मतलब हमारे हिसाब से बुलेट का जो रफ्तार कितना दस है, तो ट्रेन का एक होगा। सवाल नहीं सर यहाँ पर आखिरी लाइन में क्या बोला, नहीं, नहीं जो बुलेट का जो स्पीड है वो दस नहीं है, वो तीन सौ तीस है। एक लाइन में सवाल खत्म। तो बहादुर की बताओ कि ये जो दस है ना, ये दस का मान सवाल कितना दिया आपको सर, तीन सौ तीस। तो यहाँ से जो जीरो जीरो कट जाएगा, एक का मान कितना होगा तैंतीस, यानी कि तैंतीस मीटर पर सेकंड किसका स्पीड होगा, ट्रेन का। तो ट्रेन का स्पीड क्या होगा, थर्टी थ्री मीटर पर सेकंड। अब उल्टा समझ लो, दस का मान तीन सौ तीस, तो एक का मान तैंतीस आ गया, और यहाँ से आराम से आंसर किसको मार दोगे, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो जो स्पीड किसका, ये डिस्टेंस सेम था बहादुरों, और डिस्टेंस सेम था तो क्या मिला था आपको, टाइम का रेशियो, और टाइम को जैसे उल्टा कर दोगे स्पीड मिल गया, सवाल खत्म। ठीक है, एक लाइन का सवाल था, उम्मीद करके उम्मीद करते हैं क्लियर रहा होगा। ठीक है भाई, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े। ठीक है, चलिए गाइस एक और खूबसूरत सवाल आ गया। हो सकता है सवाल बहुत सारे बच्चों के लिए फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, ठीक है, यूनिक सवाल होगा लेकिन इंपॉर्टेंट है। सवाल बोल क्या रहा देखिए ध्यान से, सवाल पढ़ते हैं। दो गोले एक ही जगह से ग्यारह मिनट के अंतराल में दागे गए हैं, मतलब समझो कि गन से यहां से फायरिंग फायरिंग किया जा रहा है, अभी फायरिंग किया, अगला फायरिंग हम ठीक ग्यारह मिनट के बाद करेंगे, और ग्यारह ग्यारह मिनट के इंटरवल में हम यहां से फायरिंग दनादन दनादन कर रहे हैं, समझ में आया कि नहीं? चलो अब समझिए ध्यान से, अब हो क्या रहा होगा, अब उधर से एक ट्रेन में एक बैठा हुआ आदमी आ रहा है उधर से, तो आदमी को कब सुनाई पड़ेगा, ग्यारह ग्यारह मिनट में, लेकिन वो आदमी रुका नहीं है। अगर व्यक्ति वहीं रुका रहता तो ठीक है, उसको हर ग्यारह मिनट के इंटरवल में क्या करती, उस जो है सो गोली की आवाज सुनाई पड़ती, लेकिन वो उधर से चलता आ रहा था, है ना। चलो तो यहां से मान लो पहली बार जब फायरिंग हुआ तो ये व्यक्ति मान लो यहाँ पे खड़ा था, तो इसको सुनाई पड़ा होगा कितना, ग्यारह मिनट के बाद। लेकिन ये व्यक्ति रुका नहीं, ये व्यक्ति भी इधर से चलता रहा। समझिए ध्यान से, बड़ा अच्छा खूबसूरत एक लाइन में समझा दूंगा। ये व्यक्ति इधर चल ही रहा था, जैसे यहाँ पे आया तो अगली बार ये फायरिंग की आवाज इसको यहाँ पे सुनाई पड़ गया इस जगह पे, ठीक है भाई, इसको यहाँ पे सुनाई पड़ा दस मिनट के बाद, दस मिनट के बाद। तब बोल सकते हो यहां से यहां तक जो व्यक्ति जो दूरी चला है, समझिएगा ये जो व्यक्ति जो दूरी चली है, स्वाभाविक है कि व्यक्ति को दस मिनट लगा चलने में यहाँ पर। तो मेरा सवाल है कि ये जो दूरी व्यक्ति को यहां से यहां चलने में दस मिनट लगा, आखिर ये साउंड को ये दूरी चलने में कितना लगा ये बता दो। आप बोलो सर साउंड तो देखो यहाँ पर ना, यहाँ पे दस मिनट तो यहाँ सुनाई पड़ा, यानी कि इसको एक मिनट में ही कौन तय कर लेगा, साउंड। साउंड ये दूरी एक मिनट में तय कर लेगा, जिस दूरी को आदमी को लगा कितना, दस मिनट। तो बस मेरा सवाल एक ही है, क्या इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच की दूरी समान है? हाँ सर दूरी समान है। अगर बहादुर दूरी समान है ना तो बड़ा आसानी से बता दोगे कि सर जब डिस्टेंस सेम हो गया, अभी अपने बात कहा था क्या, देखो यहाँ पे सीधा सीधा सर जब जब डिस्टेंस सेम होती है तो उस केस में बताऊं, हम बोले क्या स्पीड टाइम का रेशियो क्या होता है, स्पीड का उल्टा होता है। देखो यहाँ पे एक बार पहले सुनो, यहाँ पे किसकी, तो सर मुझे बताओ ये हो गया तुम्हारा इसका बुलेट का, ये बुलेट का हो जाएगा और ये हो जाएगा ट्रेन का। पहले टाइम बताओ सर, यहां से यहां तक तो बुलेट को चलने में सिर्फ एक मिनट लगा बहादुरों, तो यहाँ पे एक लिख दीजिएगा, और ट्रेन को लगा दस मिनट। इसका खट से उल्टा कर देना, स्पीड का रेशियो कितना हो जाएगा टेन इस टू कितना वन। अब सवाल के हिसाब से पढ़ो, सवाल वाला नहीं नहीं सर, ये जो गोली का जो रफ्तार है ना, यहाँ पे साउंड का जो रफ्तार है वो साउंड तो 330 से चल रहा है, बोले दस से चल रहा है, तो बहादुर ये 10 का मान सवाल कितना दिया 330, यहाँ से जीरो जीरो हटा करके एक का मान पूछा गया था, बोल सकते हो सर 33 मीटर पर सेकेंड जो है सो उस ट्रेन का क्या होगी स्पीड होगी। आप देख पा रहे बहादुर आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर सी जो राइट आंसर, ठीक है। तो एक बहुत ही खूबसूरत सवाल था, मैं चाहता हूँ कि इसको एक लाइन में कैसे बनाया जा सकता है वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। चल आगे बढ़े, चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा खूबसूरत एक और सवाल। एक्चुअली अभी आपके एग्जाम में एक ट्रेंड चला है कि वो एवरेज स्पीड से काफी सवाल बना है। अगर रिसेंट की छत्तीसगढ़ किसी पेपर को उठाया जाए तो एवरेज स्पीड को उन्होंने छोड़ा कभी नहीं है, और एवरेज स्पीड बड़ा हलवा होता है। हमने क्या बोला, एवरेज स्पीड का मतलब औसत चाल का मतलब बात रहा total distance upon total time, है ना। आओ पढ़ते हैं। लेकिन कई बार डिस्टेंस नहीं दिया जाता और डिस्टेंस को मानना पड़ता है। यहाँ पे दो सवाल रखा हूं, एक सवाल मैं करूंगा और एक सवाल मैं आपको होमवर्क के तौर पे देने जा रहा हूं, एक बार आप देख लो। सवाल से इतना बोला कि देखो सर, एक आदमी टोटल जो जर्नी रहा होगा, टोटल जो डिस्टेंस कवर किया होगा, उसका 40% डिस्टेंस जो है सो है ना वो 8 किलोमीटर प्रति घंटे से क्या किया कि स्पीड से कवर किया। वो जो दूरी होगा ना सर, वो ए से बी की ओर जाने की बात कर रहा है। देखो ये ए से बी है ना, ए से बी, ए से बी के बीच की दूरी कितनी है सर मुझे नहीं पता, लेकिन ए से बी के बीच की जितनी दूरी रहेगी उसकी 40% दूरी इन्होंने 8 के स्पीड से कवर किया। आगे अब जो रिमेनिंग डिस्टेंस था उसका 40% तो इन्होंने किससे कवर किया, 9 की स्पीड से बहादुरों, और उसके बावजूद जो दूरी बच गया उसको 12 की स्पीड से कवर किया। तो बोला एवरेज स्पीड क्या होगा। सबसे पहला चैलेंज होता है सर डिस्टेंस क्या होगा। हम बोले देखो भाई टोटल डिस्टेंस जो है ना, देखो यहाँ पे टोटल डिस्टेंस जो है बहादुरों हम 100 किलोमीटर मान लिए, ठीक है भाई, हम मान लिया हूँ 100 किलोमीटर, ठीक है भाई। अब देखो यहाँ पे किस किस तरह से दूरी कवर किया, एक बार यहाँ पे देख लिया जाए। पहली बार में किया होगा 40% का मतलब 40, तो बच कितना गया बेटा 60, बचा हुआ का फिर से 40% बहादुरों, यानी कि छः चौका 24 किलोमीटर, और 24 बच जाएगा तो बाकी क्या बचेगा, 60 में 24 गया मतलब तीसरा जो दूरी चला होगा इन्होंने 36 चला होगा। देख लो कुछ नहीं किए, टोटल का 40% का मतलब 100 का 40% बहादुरों 40 किलोमीटर होगा। अब बच गया कितना 60, 60 का फिर से 40% मतलब कितना हो गया छः चौका 24 किलोमीटर, और 60 में 24 जाएगा तो 36। अब आप लोग को मैं एवरेज स्पीड निकाल के बता रहा हूँ, कुछ सवाल में दम नहीं है। एवरेज स्पीड यानी औसत चाल का मतलब क्या होगा, total distance upon total time, total distance upon total time. बहादुरों एक चीज बताओगे क्या, टोटल डिस्टेंस तो 100 मान लिया, टोटल टाइम नहीं दिया है सर, तो क्या होगा। हम बोले ये तो स्पीड और डिस्टेंस दिया है, तो हम बोले कोई दिक्कत नहीं, टाइम निकल जाएगा। क्यों, टाइम बराबर क्या होता है, स्पीड डिस्टेंस अपॉन स्पीड। चलो यहाँ सॉल्व करो, यहाँ पे, यहाँ पे सर ये टोटल कितना दिया है, हम बोले टोटल तो हम लोग सौ माने, देखते चलो चिपका रहा हूँ ना। टोटल टाइम कैसे निकलेगा, हम बोले पहली बार यहाँ पे दूरी कितना चले चालीस, और ये दूरी का इसका इस, ये दूरी का स्पीड कितना था आठ रख दिए। सर दूसरी बार में कितना चले, हम बोले चौबीस किलोमीटर चले, लेकिन उस केस में इसकी स्पीड कितनी थी बताओगे सर, दूसरे केस में इसकी स्पीड थी नौ, तो यहाँ से नौ से डिवाइड कर दिया जाए। बहुत बढ़िया, कैलकुलेशन के अलावा और कुछ नहीं होगा, लेकिन इस पैटर्न के सवाल के आपको बात करना ही पड़ेगा वरना दिक्कत जाएगी, ठीक है। चलो सर अगला दूरी कितना था छत्तीस किलोमीटर, लेकिन इसमें तुम्हारा स्पीड कितना रहा बहादुरों सर बारह रहा, ठीक है। काफी कुछ कट रहा है और जो कैंसिल आउट होगा उसको बिल्कुल कर ले आप, आसान हो जाएगा आपके लिए। चलिए आठ पंचे चालीस, बारह तिया कितना हो जाएगा बहादुरों छत्तीस, इसको चाहो तीन से करा लो भाई, तीन तिया नौ, तीन अठी चौबीस। तो करना क्या था सर पाँच और तीन आठ, यहाँ पे देखिएगा बड़ा आसानी से बता दूंगा, ये हंड्रेड हो जाएगा अपन, ये क्या हो जाएगा आठ प्लस आठ बटे कितना तीन, आठ तिया चौबीस प्लस आठ बत्तीस बटे क्या होगा, ऊपर में तीन चला जाएगा, देखो तो हो जाएगा तीन सौ बटे बहादुरों कितना बत्तीस होगा, ठीक है। अब क्या होगा हम बोले कटा देंगे और क्या, चार से कटा दूं तो चार से चार आठ ही बत्तीस, पचहत्तर बटे कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे यहाँ पे कैलकुलेशन कर दे रहा हूँ, ये हो जाएगा पचहत्तर बटे आठ का मतलब आठ नवा बहत्तर सही तीन बटे कितना हो जाएगा आठ, ठीक है। ये nine is to three by eight kilometre जो है सो एवरेज स्पीड आ गया बहादुरों किलोमीटर पर आवर। एक बार उम्मीद करते हैं बात क्लियर रहा होगा। तो जब इसको डिस्टेंस नहीं दिया जाएगा उस केस में आपको कैसे डिस्टेंस को मान करके सवाल की शुरुआत कर सकते हैं, ये एक एहसास तो हो गया होगा, ठीक है। तो nine is to three by eight kilometre per hour आपकी एवरेज स्पीड थी और ये उम्मीद करते हैं सबको क्लियर रहा होगा। अब अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे गाइस, बहुत ही खूबसूरत सवाल आने को बेचैन है, आइए ये रहा आपका अगला सवाल। लेकिन ये सवाल मैंने पा-, का, का, पहले कहा था कि देखो एक सवाल हम करेंगे और एक सवाल आप होमवर्क के तौर पे ले लो। ये दोनों ही सवाल बहुत ही खूबसूरत है गाइस, वो सेम पैटर्न का ये सवाल है। और सारे बच्चे अगर जो वीडियो देख रहे हो कमेंट जरूर करना इसका, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर मुझे जरूर बता देना कि आंसर आखिर क्या आने वाला है, हम एक और जरूर चेक करूंगा। एक सवाल आपको उम्मीद करते हैं आप लोग देख लिए होंगे। आइए एक और खूबसूरत सवाल आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, देखेंगे सवाल तो आपको बहुत मजा आएगा। आखिर सर एवरेज स्पीड पर इतना डिफिकल्ट सवाल आ सकता है क्या? हम बोले देखो अपने पिछले दो साल में जो अपने आपके सीजी के अंदर जो एग्जाम हो रही है, आपके एग्जामिनर का जो मानसिकता वो साफ साफ क्लियर हो चुका है। आप सीजी, CGPSC का अगर सी सेट की बात कर लें या व्यापम में दो हज़ार बाईस में जो जो एग्जाम हुआ उसमें मैथ्स के लेवल को देख लो, तो आप ये मत सोचो सर पाँच साल पहले जो व्यापम था या CGPSC था वो आज है, ऐसा नहीं है। जिस तरह की उन्होंने अपना लेवल को चेंज किया है उसके हिसाब से इस तरह के क्वेश्चन आपके माइंड को डेवलप करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। बोला सर रेशियो दिया है डिस्टेंस का, अच्छा यहाँ से देख लो, देखिए ध्यान से, हम्म, ए से बी यहाँ से यहाँ, ठीक है, और बी से जी सर रेशियो दे दिया, ये हो जाएगा थ्री बाद ये कितना हो जाएगा फाइव होगा, ठीक है। दूरी तुम चाहो थ्री ए और फाइव ए भी मान लोगे, नहीं मानेंगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सवाल यहाँ पे सीधा सीधा बोला सर देखो इसका रेशियो साफ साफ दे दिया, हम बोले हाँ कोई दिक्कत नहीं, ए से बी और बी सी का रेशियो दे दिया। अब देखो ए से बी यहाँ से यहाँ जो गया ना उस केस में इसकी स्पीड कितनी थी, एक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड थी, और बी और सी से जब यहाँ पे गया तो उसके स्पीड कितना था, पचास किलोमीटर पर आवर था। स्पीड आपको यहाँ पे क्लियर होनी चाहिए, अलग अलग स्पीड अलग अलग दूरी है। और आपको एवरेज स्पीड यहाँ पे बोला है कि सर अगर इसका एवरेज स्पीड हम कैलकुलेट करेंगे पूरे जर्नी का तो वो आपको चालीस किलोमीटर प्रति आवर क्या पर, पर आवर दिया हुआ है। तो आखिर हमको x माइनस दस और x प्लस एक का अनुपात निकालना है। फिर वही बात डटे रहना, अपनी कॉन्सेप्ट से मत हिलिएगा कि एवरेज स्पीड का सर ये मतलब होता है कि total distance upon total time. बोले ठीक, चलो शुरुआत कर रहे हैं सॉल्व। चलो एवरेज स्पीड, सर ये एवरेज स्पीड का मतलब तो बता दिए टोटल डिस्टेंस, तो टोटल डिस्टेंस तो sir three A plus five A क्या होगा eight A upon total time. Sir time तो दिया नहीं है, लेकिन आपको पता नहीं है कि टाइम बराबर क्या होता है। हाँ सर पता नहीं, डिस्टेंस अपन क्या होता है स्पीड, तो स्पीड तो दिया, डिस्टेंस तो तुमको दिया ही है, ले लो। पहली बार दूरी कितना चला थ्री ए, डन सर इसके स्पीड कितना था एक्स। अब देखो सर अगला स्पीड कितना चला, दूरी कितना फाइव है, और यहाँ पर इसकी स्पीड कितनी थी भाई पचास, ठीक है। और ये टोटल का मान जो बहादुर दिया कितना उन्होंने चालीस दिया है। देखो यहाँ से आपको एक्स का मान ऑटोमेटिक निकल जाएगा। अगर आप देखें थोड़ा सा तो मैं कैंसिल कर दूं कुछ कुछ, चलिए मैं कैंसिल कर रहा हूँ सर। ये ए और ये कॉमन करके कटा दो ज़्यादा बेटर होगा। हम बोले चाहिए पाँच से करा दो कितना दस बार में, ठीक है। अब देखो दस यहाँ पर किलो तीस है ना, यहाँ पे एक्स और ये दस से ऊपर चला जाएगा। कैलकुलेशन देखते रहना, ये दस एक्स तो ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा दस एक्स जाएगा तो आठ से मल्टीप्लाई कर दो कितना हो जाएगा अस्सी एक्स, और बहादुर यहाँ पे देखो दस दिया कितना हो जाएगा तीस, और ये यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा तो क्या बचेगा सिर्फ यहाँ पे एक्स बचेगा, बराबर कितना हो जाएगा चालीस। अगर आप देखें चालीस से कराओ यहाँ पे दो बार में, तो यहाँ से गाइज एक बार समझो कि सर ये क्या हो जाएगा टू एक्स, देखो ना यहाँ पे टू एक्स बराबर कितना होगा थर्टी प्लस बहादुर एक्स, तो एक्स को इधर लाएंगे तो एक्स बराबर कितना निकल गया तीस। अगर एक्स का मान अगर तीस निकल गया तो आपको जब सवाल पूछा तो उसका जवाब भी मिल गया होगा। ये सवाल डिफिकल्ट दिख रहा था और एग्जामिनर इस तरह के सवाल फ्रेम करेंगे। मुझे पता है कि एवरेज जो स्पीड है उसका हॉट टॉपिक है, पूछेगा ही पूछेगा। तो फिलहाल इसका जवाब पूछा था सर ये x माइनस दस अनुपात ये x प्लस एक निकाला जाए। हम बोले x का मान तीस है, तीस में से दस माइनस कर देंगे बहादुरों तो बीस बचेगा, और तीस में से अगर एक जोड़ दिया जाए तो ये थर्टी वन होगा। तो आप बोल सकते हैं सर ट्वेंटी इस टू क्या होगा थर्टी वन होगा। This is your exact right answer. उम्मीद करते हैं बात क्लियर होगा। कहां पर है ऑप्शन नंबर देखिएगा A is your right answer, ठीक है। तो आप जरूर प्रैक्टिस करें इस लेवल के सवाल में। अगर आपको लगता नहीं सर और भी हमें इस तरह के सवाल चाहिए तो बिल्कुल आपको हमें, हमें क्या कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आइए अगला सवाल बात करते हैं बहादुर। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे कुछ यूं रहा। एक और खूबसूरत सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका। मुझे लगता है कि इस तरह सवाल अभी CGPSC का जो दो हज़ार इक्कीस में पेपर हुआ था वहां पर ही पूछा गया था इस टाइप के सवाल। तो बैक टू बैक पेपर बन रहे हैं, हर एक एग्जाम में इस तरह के सवालों के ऊपर अटैक किया जा रहा है, और मैं चाहता हूं कि आप इसको सेकेंडों में बनाना। पहले सवाल पढ़िए क्या कांस्टेंट है, इस चीज पे हम लोग फोकस करते हैं। आइए बात करते हैं। चलो भाई बोला सर देखो ए और बी जो दो जगह है, हम बोले अच्छा दो जगह है, चलो यहाँ पे ले लेता हूँ, देखते रहना बस। यहाँ पे ए है और इस जगह को हम लोग बी बोल दिए, ठीक है बहादुरों, ये ए हो गया और ये बी हो गया। बोला सर दोनों ए से बी के लिए दो व्यक्ति ने रेस लगा दिया, कौन पहले पहुंच सकता है? व्यक्ति कौन कौन है, पी और क्यू। ये लोग दोनों यहाँ से ए से चलना शुरू किया है, स्पीड है, यानी पी का स्पीड 50 है और क्यू का स्पीड बहादुरों कितना 70 है, ठीक है 70 है यहाँ पे देख लो। और ये दोनों चलना शुरू किया ए से बी की ओर, कौन पहले पहुंचेगा? तो कॉमन सेंस की बात है बहादुरों, कि क्या होगा, जिसका स्पीड 70 है वो पहले पहुंचेगा, नहीं क्यू पहले पहुंचेगा। यहाँ पे साफ साफ लिखा कि start A to B, A से बी की ओर चलना शुरू किया, एक साथ साफ साफ लिखा ए से बी तक एक साथ शुरू किया, ठीक है। अब क्यू बी पर पहुंचता है, भाई पहुंचेगा ही, तेरा स्पीड 70 है, पहुंचोगे ही पहुंचोगे, उसमें क्या शक है। तो यहाँ देखो ये पी यहां से चलना शुरू किया और क्यू जो है सो बहादुर यहां से चलना शुरू किया, तो ये तो जल्दी पहुंच गया फटाफट फटाफट, इसका स्पीड ज्यादा था। अब यहां से पहुंचने के बाद क्या लिखा समझो, बोला सर वो क्यू वहां पे पहुंच करके रिटर्न इमीडिएटली, मतलब तुरंत वापस हो गया। हिंदी में पढ़ लो, तुरंत वापस लौटता है, है ना, कि पहले तरा वो इधर वाप ये लौट ही रहा था, समझो बहादुरों ये लौट ही रहा था, तब तक क्या हुआ इधर जो है सो यहां तक जैसे पहुंचा था तब तो इधर ये पी भी इधर जा ही रहा बेचारा, ये पी इधर जा ही रहा है। ये एक बार समझा दूंगा ना तो एक्स वाई जेड मत मान लेना बहादुरों। अभी देखो ये ये पहले पहुंच गया, पहुंच करके वापस आ रहा था क्योंकि इसकी स्पीड ज्यादा है, तो इधर से पी जा ही रहा था, तो इसको एक पॉइंट यहाँ पर एक्स पर मिला, ठीक है, है ना, या फिर कोई पॉइंट मान लो यहाँ पे मिला। सवाल बोला सर यहां से यहां तक जो है ना, यहाँ पे पॉइंट सी मान लो, सी पॉइंट पर मिला, पॉइंट कहां पे मिला है, सी पर मिला, ठीक है। सवाल बोला सर यहां से यहां तक ये दूरी एक्स है ना, सवाल बोला सर बी से एक्स दूरी पर ये मिला, ठीक है, पॉइंट का नाम सी दे दिए, सर वो एक्स का क्या मान होगा। हम एक सवाल आपसे करना चाहूंगा, इस क्वेश्चन में आपको क्या कांस्टेंट दिख रहा है, टाइम कांस्टेंट दिख रहा है या डिस्टेंस कांस्टेंट दिख रहा है, इस बात को थोड़ा सोचिए और मुझे बताने का प्रयास करिए। फिर आपके अंदर से एक आवाज आएगी, सर दोनों व्यक्ति एक साथ चलना शुरू किया, ना ए रुका है ना बी रुका है, ये नहीं ना पी और ना क्यू कोई रुका तो नहीं है, तो दोनों बराबर बराबर समय में चल रहा है सर। ये अलग बात है कि पी की जो क्यू का है वो स्पीड ज्यादा से लीजिए, दूरी ज्यादा चल रही है, उससे क्या मतलब है। लेकिन बहादुरों यहाँ पर क्या टाइम सेम है, समझिएगा क्या है यहाँ पे सर, यहाँ पे टाइम क्या सेम है, और जब टाइम सेम होता है उसके केस में क्या बोला था हमने कि स्पीड के स्पीड का रेशियो डिस्टेंस के बराबर हो जाती है। देखो यहाँ पे स्पीड ऑफ पी और स्पीड ऑफ जो क्यू है बहादुरों वो क्या होगा, डिस्टेंस ऑफ पी और डिस्टेंस ऑफ क्यू होने वाली है। ऐसा हमने थोड़ी देर पहले थ्योरी पढ़ाया था, देख लो सारे सवाल उससे बना है। सर इसका 50 है और इसका क्या बात हो 70, तो इसको आप बोल सकते हो कटा करके क्या होगा 5 अनुपात कितना होगा 7। तो आपने क्या देखा सर, पी जो है सो यहां से यहां तक जो दूरी चला होगा ये 5 के बराबर होगा, मतलब नीचे भी देखो तो ये यहां से यहां कितना हो जाएगा, यहां से यहां तक जो दूरी होगी बहादुरों वो तो 5 के बराबर होगा। लेकिन क्यू दो ज्यादा चला है, देखो ना ये 5 तो ये 7, दो ज्यादा चला है, तो आप नहीं बोल दोगे जब दो ज्यादा चला है सर तो दो ज्यादा कहाँ चला होगा मुझे बताओ सर, दो ज्यादा चला होगा, देखो एक इसको यहाँ पे देखो, एक इसको बहादुरों जाने में लग गया होगा और एक इसको आने में लग गया होगा, देखो दो ज्यादा चल गया कि नहीं, देखो ना ध्यान से, जब पांच पांच यहां तक तो बराबर है और दो ज्यादा चला मतलब एक जाने में और एक आने में, देखो दो हो गया। यानी कि टोटल बात करें सर इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच की दूरी आपने बोला पांच और यहां से यहां एक छह। देखो सर रेशियो के हिसाब से ए और बी के बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए बहादुरों, छह होनी चाहिए। हम बोले सर छह होनी चाहिए, हम बोले हाँ। सवाल बोले नहीं सर छह तो नहीं हो तो नब्बे किलोमीटर दिया हुआ। हम बोले अच्छा ऐसा है, तो छह का मान नब्बे, तो बहादुर एक रेशियो का मान कितना होगा पंद्रह, वही तुम्हारा आंसर होगा, क्योंकि जो आप एक बोल रहे हो वही सवाल में एक्स बोल रहा है। हम बोले भाई बी और सी के बीच की दूरी एक रेशियो बराबर, जिसको सवाल एक्स बोला है, यानी कि यही पंद्रह जो है सो एक्स का मान होने वाला। आप देख लो तो फिफ्टीन किलोमीटर आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। देख लो इतनी सवाल आसान था कि करने की जरूरत ही नहीं था। आप एक बार देख लेंगे सवाल तो बार बार वीडियो देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, लेकिन इस लेवल के सवाल पे प्रैक्टिस करके जाना ही पड़ेगा। चलिए गाइस अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे एक और खूबसूरत सवाल आने को बेहतर है, आइए बात करते हैं। चलिए उससे पहले मैं एक थोड़ी सी जानकारी बता दूं बहुत सारे बच्चे को एसएससी को लेकर के, है ना, ये इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है समझना। छत्तीसगढ़ के पहली बार पहली बार कोई ऐसा संस्थान है जिन्होंने हाइब्रिड क्लास मॉडल लेकर के एसएससी को लॉन्च किया है। और एसएससी का सेपरेट फैकल्टी होंगे, फैकल्टी इसका जो है पूरी कंटेंट का अलग टिप पूरा है, पूरा बुक्स अलग है, बैग्स सब कुछ अलग है इसका। और एसएससी को पहली बार ऐसा होने वाला पहली बार कि अगर आज क्लास आप नहीं कर पाए, वो क्लास को आप घर से भी लाइव कर सकते हो उसी फैकल्टी का उसी टाइम में। अगर वो टाइम में घर में आप बहुत बिजी हो तो बहादुरों उसी क्लास को आप जब चाहो अपने आईडी पर रिकॉर्ड करके रिकॉर्डेड देख सकते हो, ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होकर आपके आईडी पर पहुंच जाएगा। सोचिए इस तरह की टेक्नोलॉजी आपको आज के टाइम में पैन इंडिया में कहीं नहीं है Competition Community के अलावा। तो कहीं भी क्लास छूटने की कोई गुंजाइश नहीं। अगर आप मान लो बैंक का तीन तीन महीने कोर्स कर रहे हैं तो तीनों महीने उस कोर्स का रिकॉर्डिंग आपके पास है। अगर आपको लगेगा मिथुन सर का हमको दू, दूसरे दिन का क्लास देखना है तो तुम दस बार नहीं तुम हजार बार देख सकते हो, हजार हजार बार नहीं तुम लाखों बार चाहो तो देख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो याद रखिएगा, तो एसएससी बैंक और रेलवे का सेपरेट बैच पंद्रह मार्च से हम लोग लाने जा रहे हैं, चारों सेंटर पर ध्यान रखिए पंद्रह मार्च से। तो कभी तुम्हारा कोई भाई बहन हो, तुम हो, कभी लगता है कि नहीं हमको छह महीने के अंदर जॉब चाहिए, तो आराम से आप एसएससी बैंक और रेलवे की ओर मूव करना, क्योंकि यहाँ पे वैकेंसी हर साल लाखों में आती है। चलिए बहादुरों, अब इसके लिए हम लोग मेगा टेस्ट कंडक्ट करा रहे हैं, जो मैं उम्मीद करूंगा कि आप इसमें जरूर पार्टिसिपेट करिएगा। आपको एसएससी बैंक में एडमिशन मत लीजिए, आप पार्टिसिपेट करिए और जो तैयारी की है उसके बेसिस पर कुछ प्राइज जीत करके आप जाइए, ताकि आपको लगे कि हाँ आपकी मेहनत को कोई सराहा जा रहा है, है ना। आपकी मेहनत को सराह सकते हैं, आपकी मेहनत को कोई खरीद नहीं सकता है, ठीक है, ये बात को ध्यान रखिएगा। तो ये चौदह मार्च को एक मेगा टेस्ट है जिसका जो रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है और मैं चाहूंगा कि इसका रजिस्ट्रेशन आप फटाफट से क्या कर लें, है ना, लिंक पे ओपन करके क्या करें, रजिस्ट्रेशन कर लें। कहाँ लिंक मिलेगा, तो Competition Community का आप एक क्या करें, वेबसाइट पर विजिट करिएगा, उस वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको वहां पर मिल जाएगी, ठीक है। तो उस लिंक पर जाके क्या करें, क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। प्राइस को थोड़ा देख लें, एक से लेकर के थर्ड रैंक वालों को क्या मिलेगा, टैबलेट मिलेगा बहादुरों। चार से लेकर के बीस तक की रैंक को बैग्स और बुक मिलेगा, और अगर बात करें इक्कीस से पचास तक तो बैग मिलेगा, ठीक है भाई। चलिए तो इसमें जरूर पार्टिसिपेट करिए, इसका हिस्सा बनिए, ताकि आपको एहसास हो कि हाँ सर हमने कुछ मेहनत किया है और उस मेहनत के दम पर कुछ हासिल किए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल।
काफी खूबसूरत सवाल है यार। बोला सर एक लड़का अपने घर से चार किलोमीटर जो है सो स्पीड से, चार किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जो है सो क्या कर रहा था, ये स्कूल जा रहा था, अपने विद्यालय जा रहा था। तब क्या हुआ, जब इसकी स्पीड चार था तो उसके इसमें दस मिनट पहले पहुंच जाता है। सोचो अगर ये स्पीड, अगर ये अपनी स्पीड को बहादुरों कितना रख लिया सर, चार रख लिया, तो ये अपने स्पीड स्कूल दस मिनट पहले पहुंच रहा है। बोले बहुत बढ़िया, शानदार, जबरदस्त। अगले दिन ये बोला पहले क्यों पहुंचे, अपना स्पीड को तीन कर लिया घटा करके, पहले चार था अब तीन कर लिया, जैसे तीन किया था वो दस मिनट लेट पहुंचा। बोला सर घर और विद्यालय के बीच की दूरी क्या होगा। पहले मेरा सवाल है क्या कांस्टेंट दिख रहा है, टाइम या ये स्पीड बताओ, या ये डिस्टेंस, क्या कांस्टेंट क्या दिख रहा है? आप बोलो सर स्कूल और घर के बीच की दूरी तो डिस्टेंस ही कांस्टेंट होगा सर, हमारे घर और स्कूल के बीच की दूरी बदलती नहीं है सर, तो नहीं बदलती इसका मतलब बोल सकते हो कि इस क्वेश्चन में आप देखें तो डिस्टेंस क्या सेम है, और जब डिस्टेंस सेम है तो सवाल हलवा बन गया एकदम। एक लाइन में सोल्यूशन दे रहा हूं, ध्यान से देख लेना फटाफट से। अगर ऐसा है तो स्पीड का रेशियो टाइम का उल्टा है, तो, तो पहले इसकी स्पीड चार थी बहादुर, अब इसकी स्पीड कितनी हो गई बहादुर, तीन हो गई। देखो देखो फटाफट से, ठीक है भाई, इसकी स्पीड कितनी हो गई, तीन हो गई, तो इसको उल्टा कर देंगे, टाइम कितना हो जाएगा, तीन अनुपात कितना होगा बहादुरों, चार। तो हमारे हिसाब से सर पहले ये देखो ये कितना टाइम को मैनेज किया, देखो यहाँ पे, यहाँ पे दिखा रहा हूँ, पहले वो दस मिनट पहले पहुंच रहा था बहादुरों, अब वो दस मिनट लेट हो गया, यानी टोटल बोले तो टोटल गैप बोले तो सर ये बीस मिनट, टोटल टाइम बोले तो ये बीस मिनट है, ठीक है भाई। देखो टोटल जो कितना लेट हुआ ये कितना पहले की तुलना में, अब इसको टोटल कितना ज्यादा समय लग रहा है, तो दस और दस बीस मिनट ज्यादा लग रहा है, लेकिन रेशियो के हिसाब से सर पहले इसको तीन लग रहा था, अब चार लग रहा है, यानी कि एक ज्यादा लग रहा है, तो इसी एक का मान आप बोल सकते हो सर बीस मिनट के बराबर नहीं होगा। बोलो रेशियो के हिसाब से इसको एक ज्यादा लग रहा है पहले की तुलना में, लेकिन क्वेश्चन बोला नहीं, नहीं सर दस और दस बीस मिनट ज्यादा लग रहा है। हम बोले बहुत बढ़िया, अगर एक का मान बीस तो तीन का मान कितना हो जाएगा बहादुरों, साठ मिनट, और साठ मिनट का मतलब होता है एक घंटा। तो यहाँ से दो तरीका है, या तो यहाँ से निकाल करके इससे इंटू कर दो, या तो यहाँ पे अस्सी मिनट निकाल के करोगे तभी सेम आंसर आएगा, देखिएगा। हालांकि कोई दिक्कत नहीं, किसी एक से निकाल लो ज्यादा बेटर होगा। सर डिस्टेंस पूछा था, हम बोले हाँ डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम। यहाँ पर ध्यान दें, फंसिएगा मत, अगर ये पहले वाली स्पीड को ले रहे हो पहले वाला टाइम लेना पड़ेगा बहादुरों, अगर बाद वाला टाइम ले रहे स्पीड ले रहे हो तो टाइम भी तुमको बाद वाला लेना पड़ेगा, इस बात को समझ लीजिएगा। तो सर पहले स्पीड कितना चार और टाइम कितना लगा एक घंटा, है ना, साठ मिनट को हमने आवर में चेंज कर लिया, और यहाँ से आप बोल सकते हो सर घर और स्कूल के बीच की दूरी इसको कितनी थी, चार किलोमीटर। तो आप देख लीजिएगा ऑप्शन नंबर कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर। तो एक और खूबसूरत सवाल का अंत होता है, मैं उम्मीद करता हूँ ये बात सबको क्लियर हो रहा होगा, और इसी लेवल का सवाल आपको एग्जाम में प्रैक्टिस करके जाने की जरूरत है। और सबसे बड़ी बात अप्रोच यही होनी चाहिए, अलबल अप्रोच से बना करके कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि आप समय नहीं बचा पाएंगे, ठीक है। एक और सवाल, चलो कितनी खूबसूरत सवाल है यार, मजा आएगा सवाल। बोला दो स्थान ए और बी है जिसके बीच की दूरी कितना है बहादुरों? सर दो जगह के बीच की दूरी, मान लो यहाँ से ए है सर और एक इस यहाँ पे बी है, दोनों के बीच की दूरी साफ साफ बोला सर 140 किलोमीटर है। बोले बहुत बढ़िया शानदार। अब होता क्या कि बोला दो दो कारें एक्स और वाई है, अगर दोनों दोनों कार, एक कार यहाँ पर बहादुर एक कार यहाँ पर है, दोनों मतलब 140 किलोमीटर की दूरी पर है। अगर ये दोनों कार सेम डायरेक्शन में चलेगा तो सात घंटे बाद एक दूसरे से मिलेगा, मतलब एक, एक कार दूसरे को क्रॉस कर देगा। तो अब मुझे बताइएगा, यहाँ पे ध्यान समझिएगा, टाइम बराबर क्या होता है, ठीक है, टाइम बराबर क्या होता है सर, ये डिस्टेंस अपॉन स्पीड। लेकिन बहादुरों यहाँ पर स्पीड ना होकर के यहाँ पर रिलेटिव स्पीड लगेगा। क्या होगा, स्पीड ना लग करके यहाँ पे रिलेटिव स्पीड लगेगा। और रिलेटिव स्पीड क्या होता है समझो, अगर दो ट्रेनें, अगर दो कारें या दो व्यक्ति समान डायरेक्शन में एक दूसरे के रिस्पेक्ट में चल रहा है तो याद देखिए दोनों की स्पीड को क्या होगा, घटेगा। अगर एक दूसरे को अपोजिट डायरेक्शन में चल रही है बहादुरों तो स्पीड जुड़ेगा। इतनी सी बात ध्यान रखिए और कोई दिक्कत नहीं। चलिए तो यहाँ पे स्पीड क्या होगा सर, ये स्पीड एक्स और वाई का, अच्छा यहाँ पे बोला है कि कार जो है वाई का स्पीड क्या है बोलो, एक्स से ज्यादा है, मतलब यहाँ पे ऐसा रख लो, ठीक है, यहाँ पे वाई वाई ऐसा कर लो सर, ये वाई है ना माइनस क्या कर लो, एक्स कर लो, डन। अब समझिए सर ये टाइम कितना लगा, सात घंटा एक मिनट और। सर यहाँ पे इसकी दूरी कितना दिया एक सौ चालीस, और यहाँ से एक्स वैसे वाई माइनस, सॉरी, तो ये सब वाई माइनस एक्स क्या होगा सर, ये वाई माइनस एक्स, तो सात से कराओ बीस बार में बात करो तो यहाँ से एक इक्वेशन बन गया क्या सर, इक्वेशन ये बन गया कि एक्स सॉरी एक्स बराबर वाई माइनस एक्स, तो सर यहाँ से वाई और माइनस एक्स बराबर कितना हो जाएगा बीस। वही बात यहाँ फिर समझो, एक और सेम कहानी, सेम कहानी। अगली बार बोला सर अगर ये डायरेक्शन ऑपोजिट चलेगी तो एक घंटा मिल लेगी, तो यहाँ पे फिर रख रहा हूँ टाइम के जगह पर यहाँ पे रख रहा हूँ एक घंटा, डिस्टेंस रख रहा हूँ बारह एक सौ चालीस, और इस बार अगर ऑपोजिट आएगी तो क्या होगा, दोनों जुड़ जाएगा, तो दोनों जुड़ जाएगा मतलब बहादुरों क्या हो जाएगा, वाई प्लस क्या होगा, एक्स होगा, यानी कि यहाँ से इक्वेशन क्या बन गया, वाई प्लस एक्स बराबर कितना, एक सौ चालीस। चलिए अब हम यहाँ पे सॉल्व कर लूँ, पहला इक्वेशन इसके नीचे लाके चिपकाता हूँ, अपने आप सॉल्व हो जाएगा। देखो तो ये y और माइनस एक्स बराबर कितना था बहादुरों बीस, चिपका दें, कैंसिल आउट हो जाएगा सर, टू वाई बराबर कितना होगा एक सौ साठ, तो यहाँ से सर y का मान कितना होगा, सर y का मान हो जाएगा अस्सी, यानी अस्सी किलोमीटर पर आवर। पूछा क्या था एक बार देख लीजिए फटाफट से, कुछ सवाल नहीं था, बस ये रिलेटिव स्पीड का फंडा आपको समझ में आना चाहिए, सवाल बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बस दो इक्वेशन सॉल्व करनी है। पूछा भी था क्या, तो उसकी गति सब वही पूछा है, तो y की कार की गति x से ज्यादा तो उसकी गति इनकी वही पूछा था, क्या ऑप्शन क्या सी जो राइट आंसर अस्सी किलोमीटर। तो आपको कुछ नहीं करता, मान चिपकाना था, और मुझे उम्मीद है कि आप सवाल कर ले जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते गए, एक और खूबसूरत सवाल आपके स्क्रीन पे आने को बेचैन है, आइए देखते हैं। इस, इस कॉन्सेप्ट को ना थोड़ा सा सतर्क होकर पढ़िएगा, क्योंकि अगर आप देखें, आप CGPSC की बात करें दो हज़ार इक्कीस में पेपर थोड़ा डिफिकल्ट किया तो ये सवाल पूछा गया था। अभी तक अगर आप बात करें आज के वनडे एग्जाम में तो ये सवाल एक बार नहीं मल्टीपल बार पूछा है, बार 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 पूछा गया सवाल, इसलिए मैं, मैं उम्मीद करता हूं बहादुरों कि आप इसको कर ले जाओगे। आइए बात करते हैं, एक कौन सा बताता हूं मैं, कई बार मैं रिपीट भी कराया हूँ, लेकिन आज मैं फिर से बताता हूँ जो बच्चे समझो। अगर यहाँ पर पॉइंट ए है और एक तुम्हारा दोस्त का घर बी पॉइंट बी पर है, समझ आया कि नहीं? हम बोले हाँ। समझना है, मीटिंग वाले ही सवाल है, लेकिन यहाँ पे कुछ स्पेशल केस है जो मुझे लगता है समझने की जरूरत है आपको। ए से बी पर अगर ए से आप चलना शुरू किए, आप अपना बिना दोस्त के बताए घर जा रहे थे, लेकिन यहाँ पर आए थे तो पता चला आपका दोस्त भी आपका घर बिना बताए आ रहा था, ठीक है भाई, समझो। हम बोले अच्छा, तो आपका स्पीड एस वन था बहादुर, आपकी दोस्त का स्पीड कितना था बोलो एस टू, ठीक है। रास्ते में दोनों मिल लिए, मिलने के बाद पता चला आप उनको बोले कि नहीं हम तुम्हारे घर जा रहे हैं, कोई बात नहीं, तुम्हारे माँ से मिल के आता हूँ। मैंने बोला ठीक है हम भी तुम्हारे घर जा रहे हैं। इसका क्या मतलब हुआ कि मिलने के बाद एक दूसरे के डेस्टिनेशन पे पहुंचना, समझो। तो अब मान लो इसको यहां से यहां जाने में मान लो टी वन समय लगा होगा बहादुर, और इसको यहां से यहां आपके घर जाने में कितना लगा होगा, टी टू समय लगा होगा। तो जब भी सवाल बोले नहीं after crossing to each other, एक दूसरे को मिलने के बाद एक दूसरे के डेस्टिनेशन पे जाने में कितना समय लगेगा, तो एक रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। डायरेक्ट सवाल पूछता है कि स्पीड ऑफ पहले आदमी जो भी होगा और स्पीड ऑफ जो दूसरा होगा व्यक्ति, ठीक है, इन दोनों का रेशियो होगा वो under root T two upon T one होगा, टाइम का उल्टा होगा, और इसका अंडर रूट देख लो, यहाँ पर एस वन एस टू है तो यहाँ पे T two upon T one होगा, उसका अंडर रूट होगा। ये बात आपको समझना होगा। और यहाँ पे हम लोग मान को सीधा सीधा क्या करते हैं, प्लग इन कर रहे हैं। अब सवाल क्या बोला, साफ साफ बोला है ए का जो स्पीड है, यहाँ पे ए बी बोल दो ना इसको, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे वन, वन टू हटा करके यहाँ पे ए बी बोल रहा हूँ, ठीक है भाई, समझो यहाँ पे इसको यहाँ पे ए बी में लिखता हूँ, क्वेश्चन ज्यादा बेस्ट होगा, ठीक है भाई। आ जाओ, देखिए फटाफट। तो speed of A, speed of क्या होगा बहादुरों, बी ये होगा, वो अंडर रूट क्या होगा, टाइम ऑफ बी अपॉन क्या होगा, टाइम ऑफ ए होगा। क्या यहाँ पे ध्यान से पढ़िए, आपको स्पीड दिया हुआ क्या ए बी का, ए बी का क्या स्पीड का रेशियो दिया हुआ है? हाँ सर, कैसे सर, ए का स्पीड बीस परसेंट ज्यादा है बी से, यानी बी सौ होगा तो एक सौ बीस होगा, और रेशियो बनाएंगे तो क्या होगा, छह अनुपात पांच, समझे कि नहीं? तो सर ये तो दिया हुआ छह अनुपात कितना हो जाएगा, पांच है। आगे देखिएगा यहाँ पे क्या दिया हुआ है, आप समझो। बोला आफ्टर मीटिंग, नहीं ना देखो रास्ते मिलने के बाद ए और बी को समय कितना लगा सर, ए को लगा पी आवर्स, तो इसको कितना लगा सात सही एक बटे कितना पांच, इसको ब्रेक करो, सात पच्चीस पैंतीस प्लस एक कितना छत्तीस, तो ऊपर में छत्तीस चला जाएगा, ठीक है, छत्तीस बटे कितना हो जाएगा बहादुर पांच, और ये जो है सो ए का जो टाइम कितना पी है, तो यहाँ पे पी रहने दीजिएगा। आपको करना कुछ नहीं, दोनों जगह स्क्वायर करो, दोनों साइड पर स्क्वायर कर लो, स्क्वायर करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये छत्तीस बटे कितना हो जाएगा बहादुर पच्चीस, और ये रूट गायब हो जाएगा, यानी ये छत्तीस बटे कितना होगा फाइव पी। सर छत्तीस से छत्तीस कट जाएगा, पाँच से कट जाएगा पांच बार में, तो यहाँ से पी का मान सीधा सीधा बोल सकते हो सर फाइव आ गया। तो पी का ही मान पूछा तो देखिएगा पी का मान क्या होगा फाइव, ऑप्शन नंबर क्या ए जो राइट आंसर। तो आप आराम से कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। और आखिरी सवाल है स्लाइड, स्लाइड का देखते हैं, ठीक है। तो इस लेवल के सवाल अगर आएंगे तब भी आप दो लाइन में सोल्यूशन दे सकते थे, बस यही बात आपको मुझे एहसास कराना था, ठीक है बहादुरों। आइए एक आखिरी सवाल है, ये आखिरी सवाल के साथ हम लोग क्या करेंगे, इस सेशन को गाइस फिनिश करेंगे। बस मैं आपको बताना चाह रहा था कि इस तरह के सवाल आपको मेंस में मिलेंगे। अब जब प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इसी लेवल के सवाल को प्रैक्टिस करके जाना है, ना कि हलवा टाइप का सवाल कर चले गए, दिक्कत जाएगा आपको बाद में ना, ठीक।
अब यहाँ पर ये बहुत सवाल है ऐसे खूबसूरत, जहां पर आपको ये दिया ही नहीं है कि क्या टाइम है क्या स्पीड है, कुछ नहीं दिया है। मीटिंग वाले सवाल तो नॉर्मल सवाल तो सब करता है, लेकिन इस तरह के सवाल बहुत कम बच्चे करते हैं, जो मुझे लगता है अभी आपको फील होगा हाँ सर कहाँ शुरुआत करूं, समझ कुछ नहीं आ रहा। आइए बात करते हैं। बोला एक आदमी जो है ना, एक पर्सन लिव्स ए प्लेस कहाँ पे, ए से कहाँ बी। ऐसा मान लो कि एक जो है सो यहाँ पे जगह ए है और ये पॉइंट क्या है बी है। देखना कितना आसान सवाल है, ठीक है भाई। तो एक व्यक्ति यहाँ से ए से चल रहा है बी पर, सात बजे चला, यहाँ पे ग्यारह बजे पहुंच गया। और दूसरा पर्सन बी से चल दिया कहां पर, ए पर, नौ बजे चला, यहाँ पे साढ़े बारह बजे पहुंच गया। तो बोला मीटिंग टाइम क्या होगा ना, ये दिया कि दो पॉइंट के बीच की दूरी क्या होगा, नहीं दिया है ना, उसकी स्पीड दिया बहादुरों, सिर्फ और सिर्फ दिया है कि एक दूसरे को एक दूसरे के डेस्टिनेशन पे पहुंचने में समय कितना लगा, ये दिया हुआ है। कैसे शुरू करूं बोलो, फटाफट से बताओ। मेरा एक सवाल है, इस क्वेश्चन में क्या आपको कांस्टेंट दिख रहा है? तो आप बोलो सर दूरी के अलावा कांस्टेंट है क्या, क्योंकि जितना दूरी वो चलेगा उतना ही दूरी पहला वाला भी चलेगा, है ना। ए से बी चलो, बी से ए चलो, दूरी बराबर है। तो यहाँ पर एक बात बोलोगे सर कि दूरी जो है ना, डिस्टेंस यहाँ पर सेम है, हम बोले बहुत बढ़िया। तो बेटा जब डिस्टेंस सेम है ना, तो यहाँ पे बोलो ए और बी दो व्यक्ति था, हम बोले हाँ। तो ए और बी जो दो व्यक्ति है, समझिए ध्यान से, उसका टाइम के रेशियो बताओगे? हाँ सर बता रहे हैं, सात से ग्यारह मतलब सर इसको समय लग गया कितना, चार घंटे, और ये नौ से साढ़े बारह मतलब सर इसको लगा साढ़े तीन घंटा समय। क्या लगता है आपको ये डिस्टेंस सेम रहती है उसके इसमें स्पीड का रेशियो क्या होगा, पलट देंगे नहीं मिल जाएगा? हाँ सर इसको पलट दिया जाएगा तो ये बिल्कुल आपको क्या हो जाएगा, मिलने वाला है। तो यहां से इसका स्पीड का रेशियो निकल चुका है। जब स्पीड का रेशियो निकल गया तो एक बात समझते होंगे आप लोग कि डिस्टेंस कैसे निकलेगा। अरे सर स्पीड इंटू टाइम का प्रोडक्ट क्या होती है, डिस्टेंस। तो चार गुने साढ़े तीन कितना होगा, चौदह। मतलब एक बात तो यहां से कंफर्म हो गया है कि सर ए और बी के बीच की दूरी कितना हो जाएगी, चौदह होगी। अब चौदह भी दूरी भी निकल गया और दोनों का इंडिविजुअल स्पीड भी दिया हुआ है, तो अब कब मिलेगी ये तो आपको कॉन्सेप्ट तो समझना पड़ेगा। अब इस तरह के मिल, मिलने वाले सवालों में एक छोटी सी कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा के रखा है कि याद रखिएगा starting time should be same, starting time should be same, इस बात को समझना पड़ेगा। अगर इस तरह के सवाल में मीटिंग टाइम आपको निकालना होगा तो आप एक ही काम करेंगे कि स्टार्टिंग टाइम दोनों का सेम करेंगे। अगर दोनों को चलाओगे तो दोनों को या तो आठ बजे चला रहे हो दोनों आठ बजे चला दो, अगर दोनों का दोनों सात बजे चल रहा है दोनों का दोनों सात बजे चलनी चाहिए, अगर दोनों का दोनों नौ बजे चल रहा है दोनों का दोनों नौ बजे चलाओ। हाँ सर एक तो सात बजे चल रहा है एक नौ बजे, हम बोले दोनों को ऐसा करो एक साथ कर चला दो, तो किसी चला सकते हो कोई दिक्कत नहीं। तो मानते हैं कि ए जो है सात बजे चला, लेकिन तुम ये मान लो कि ये नौ बजे चला है, ये मान के चलो तुम नौ बजे चला है, ठीक है भाई। ये चला तो एक्चुअली हकीकत में कितना बजे है, सात बजे, लेकिन हम फिलहाल मान लिए कि नहीं ये भी नौ बजे चला है। अब होगा क्या, ए जो है सो साढ़े तीन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दो घंटे में कितना दूरी चल चुका होगा? अरे सर यहाँ से यहाँ टोटल दूरी कितना चल गया, सात, टोटल चौदह में सात चल चुका, मतलब अब इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच की दूरी कितना रह गया बेटा, सात।
अब क्या है कि ई भी यहाँ से नौ बजे चल दिया देखो, और ई भी यहाँ से नौ बजे चला, देखो बात रहो ना, तो दोनों का स्टार्टिंग टाइम के समान की बात समझिए कि नहीं। ए चला था हकीकत में सात बजे, उसको हम जबरदस्ती नौ बजे चला दिए, यानी दो घंटा चला दिए, तो दो घंटे में साढ़े तीन की रफ्तार से सात किलोमीटर दूरी चल गया होगा। हम बोले ठीक है, अब यहाँ से कोई दिक्कत नहीं, टाइम मीटिंग टाइम निकाल देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं सर। टाइम बराबर क्या होगा, डिस्टेंस, लेकिन स्पीड नहीं होगा, यहाँ पर रिलेटिव स्पीड होगा बहादुरों, क्योंकि यहाँ पर आपको क्या होगा सर, डिस्टेंस क्या अपोजिट है, तो स्पीड ऑफ यहाँ पर ए और प्लस स्पीड ऑफ क्या होगा बोलो बी, खत्म। तो टोटल दूरी सात किलोमीटर बचा है, इसका दूरी कितना, इसका स्पीड कितना बहादुरों सर, इसका स्पीड जो है ना यहाँ पे देखो, स्पीड क्या होता है एस जोड़ लो, बट दिक्कत नहीं होगा सर। इसका साढ़े तीन हो जाएगा, इसका कितना होगा चार। तो फाइनली अगर आप बात करें सर सात बटे सेवन पॉइंट फाइव अगर होगा तो सर इसको कट्टम पिट्टी मचा दीजिए, हम बोले हम मचा देते हैं। देखो बहादुरों पॉइंट हटाओगे ऊपर में क्या होगा सत्तर, और इसको मिनट में चेंज करने के लिए साठ से इंटू कर दो, पंद्रह से पाँच बार में सर पंद्रह से बारह, ए पंद्रह से चार बार में पाँच से होगा चौदह, चौदह चौका छप्पन, मतलब छप्पन मिनट के बाद ही लोग बिल लेगा। सर कब के कब छप्पन मिनट के बाद बताओ सर, दोनों का स्टार्टिंग टाइम नौ बजे था ना सर, तो छप्पन मिनट के बाद का मतलब नौ बजकर छप्पन मिनट मिलेगा, तो यहाँ से क्या होगा टाइम कितना होगा नौ बजकर छप्पन ए एम पर क्या किया ए एम पर ही लोग मिल लेंगे। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा डी, जो राइट आंसर है। उम्मीद करता हूँ सब कुछ क्लियर रहा होगा, ठीक है। तो ये ओवरऑल आपके सेशन थे जो हमें आपको दिखाने का प्रयास किया कि अगर आपको मेंस अगर देने जा रहे हैं तो इस लेवल के सवाल आपको हर एक चैप्टर में प्रैक्टिस करने की नीड है। तो उम्मीद करते हैं सेशन अच्छा लगा होगा बहादुरों, अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों तक, अपने भाई बहनों जरूर शेयर कर देना ताकि उन्हें भी थोड़ा सा लाभ हो सके, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.